नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे। बहुत बहुत स्वागत है jyotish disha की स्पेशल सेगमेंट में। मैं हूं आपके साथ आचार्य संतोषी और आप देख रहे हैं विशेष कार्यक्रम jyotish disha. कमेंट्स में तमाम विषय मिल जाते हैं, हमको विषय को खोजने के लिए कहीं और जाने की आवश्यकता नहीं है। आप सब जब हमारे पास आते हैं तो विषय दे के जाते हैं, और जब आप हमें कमेंट करते हैं, हमसे बातें करते हैं यूट्यूब वीडियोस के नीचे, हालांकि आज आजकल इधर चार पाँच दिनों से हम रिप्लाई कम कर पा रहे हैं, लेकिन करते सबको हैं लगभग। अब घर जाएंगे तो शुरू करेंगे फिर सबके साथ जुड़ना, तो विषय मिल जाता है। कुछ लोगों ने प्रश्न किया था कि बद्दुआ और श्राप ये क्या लगती है। बहुत आसान सा प्रश्न है, बहुत आसान सा इसका उत्तर है। और अगर आप आपको किसी ने बद्दुआ दिया है और आप उसको जानते हैं कि आप गुनहगार हैं उसके, कि आपको वो बद्दुआ दी है या दिया है, तो उसके लिए एक उपाय हम आपको आज बताएंगे। सबसे पहले इसके विषय में समझें। बद्दुआ कोई शब्द नहीं है कि आप बोलेंगे और होने लग जाएगा। बद्दुआ रोए से निकलता है, आपकी आत्मा से निकलता है। श्राप आपकी आत्मा से निकलता है। आपके कर्म बद्दुआ दिलवाते हैं, कोई बद्दुआ देता नहीं है। लेकिन जिस पल आपको रियलाइज हो जाए, आपको एहसास हो जाए, आपको पता चल जाए, पता चलने के बाद आप प्रायश्चित कर सकते हैं, आपके पास मौका है। आप उस इंसान से माफी मांग सकते हैं, उससे आप क्षमा याचना कर सकते हैं। अगर माफ कर देगा तो निस्संदेह बद्दुआ नहीं लगेगी। लेकिन माता और पिता की बद्दुआ कीड़े पड़ते हैं शरीर में, वो लगती है भैया। मैंने कई लोगों को देखा है, प्रैक्टिकली देखा है। उनका आशीष जितना फलता है उनका श्राप उतना नीचे ले जाता है। कुछ लोग कहते हैं कि माँ की बद्दुआ नहीं लगती, डिपेंड करता है कि बद्दुआ किस वे में दिया गया है। अब पढ़ने के लिए बार बार कहे आप पढ़ो ना, तो उस समय जो बद्दुआ निकले वो बद्दुआ नहीं, वो ऐसे गुस्से में निकला हुआ शब्द रहता है कि जा जिंदगी भर भीख मांगेगा, हैं, जा समझ में आएगा तुझे। लेकिन हाँ, आप सता रहे हैं, आप बालिग हो गए हैं, आप परेशान कर रहे हैं, आप उनका ख्याल नहीं रख रहे हैं, उनके साथ चंद पल नहीं बिता रहे हैं, तो ऐसे में माता पिता के रोए से बद्दुआएं निकलेंगी, भले ही शब्दों से ना निकले तो क्या।
तो बचपन में जो वो बोलते हैं माता पिता, वो बददुआ नहीं होती, उसको श्राप हम नहीं कर सकते, वो गुस्से में आवेश में निकल गया एक शब्द है जो कि आशीष की तरह ही लगता है, आशीर्वाद की तरह ही लगता है। उसके पीछे की मंशा आपका शुभ, आपका कल्याण होता है। लेकिन जो जवानी में बददुआ निकलती है, बच्चे के साथ ना देने पर, बच्चे बच्चे के ख्याल ना करने पर, माता पिता के रोए से जो निकलता है वो बददुआ लगता है और उसका किसी के पास कोई काट नहीं है, सिर्फ आपके पास है। आप उस चीज़ को महसूस करिएगा कि माता पिता आपके लिए कितने तड़पे हैं। एक बच्चे को पालने में क्या कष्ट उठाना पड़ता है ये हर कोई नहीं जानता है। ये तो वही जानेगा जिसने बच्चे को पाला होगा, जो माँ बना हो, जो पिता बना हो। पिता, हाँ, ये भी बहुत बड़ा शब्द है। आजकल कुछ माएँ ऐसी भी हैं कि तीन तीन चार चार महीने के बच्चे को नौकरानी और नौकर के सहारे छोड़कर, डे बोर्डिंग में छोड़कर, क्रेच में छोड़कर और जॉब में चली जाती, किट्टीज में जाती हैं, ताश खेलती हैं। ऐसी भी माएँ हमने देखा है, ऐसे भी लोग हैं। खैर, ऐसे लोगों के निमित्त अब क्या कहा जाए, भगवान उनकी सद्बुद्धि दे उनको। आज हम आपको बताएंगे कि अगर इस प्रकार की स्थिति कभी आए, माता पिता परिवार से हटकर किसी के हृदय को आपने चोट पहुंचाया है, आपने कष्ट पहुंचाया है, आपको बददुआ लग रहा है, तो उसे हम शुभता में कैसे कन्वर्ट करें। सबसे पहले आपको किसी भी प्रातः इतवार से लेकर के शनिवार तक किसी भी दिन सातों दिनों में सुबह स्नान करके कोरा कपड़ा पहनकर और तुलसी के पौधे के समक्ष बैठना है। बददुआ और श्राप के रूप में शब्द बाण प्रकृति की शक्तियों को इकट्ठा करके आपकी तरफ थ्रो करेंगे और कर दिए होंगे तो आप पतन के रास्ते पे चल रहे हैं, उसको रोकने की क्षमता कहीं अगर है तो या तो गाय के पास है या तो तुलसी के पौधे के पास है। गाय तो किसी को मिलेगा नहीं, तो ऐसे में तुलसी के पौधे के पास सुबह नहा करके बैठ जाइए, अपने नेत्रों को बंद करें और जिसका भी आपने हृदय दुखाया है, जिसको भी आपने चीट किया है, जिसको भी आपने ठगा है, आपको लग रहा है जिसकी बददुआ की आपको लग जाएगी, उसके विषय में आप विचार करिए। ये पश्चाताप है, ये प्रायश्चित है। आप विचार करिए उसके विषय में कि उसकी जगह खुद को रखिए एक पल के लिए और उसे अपनी जगह रखिए और देखिए कि आपके हृदय में किस प्रकार के भाव आते हैं। मान लीजिए आपने खूब गरियाया है, खूब गालियां बका है अपने पड़ोसी को, आप दबंग थे, पैसे वाले थे, आपके पास मूछें थी, पिस्टल था, हथियार था, मतलब आप सक्षम थे और आप डोमिनेट करके किसी अपने पड़ोसी को ही, मान लीजिए एक पल के लिए आपने किसी एम्प्लॉय पर अपने आप को डोमिनेट करके खूब गालियां दिया है, दो चार झापड़ मार दिया है, मान लीजिए एक पल के लिए।
आज आप हमारे इस वीडियो को देखने के बाद अब रियलाइज कर रहे हैं, आज आपको फील हो रहा है कि आपने वो गलत किया है। तो सुबह नहा करके कोरे कपड़े पहनकर तुलसी के पौधे के पास बैठे आप और उसके चेहरे को ध्यान करें जिसके, जिससे आपको माफ, माफ़ी लेनी है। और आप शर्मा रहे हैं, आप माफ़ी मांगने भी नहीं जा सकते। अगर मांग लें आपने सामने जाकर तो इससे बढ़कर कोई उपाय ही नहीं है। बट अगर आपको लग रहा है कि भाई Baddua हो गई है और वो निकल चुका है, वो निकल चुकी है, लेकिन अभी आपके पास समय है, किसी न किसी रूप में आप अपने आप को बचा सकते हैं, आप अपने आप को उसके निमित्त तैयार कर सकते हैं, तो समय रहते एक खास उपाय हम आपको बता देते हैं। सामने बैठकर उसका ध्यान करके आपको मात्र एक माला गायत्री मंत्र जपना है 108 बार, और तुलसी के नीचे की वो मिट्टी लेकर के जहाँ बैठे हैं अपने बाएं हाथ में रखिए और जैसे तंबाकू मालिश करते हैं अंगूठे से, ऐसे ही आप उस मिट्टी को रब करिए। रब करने के बाद जब थोड़ी देर तक आपकी हथेली गर्म हो जाए, गर्माहट आ जाए, तो आप मिट्टी को पेड़ के नीचे डाल दीजिए और इस हथेली से अपने मस्तक को ऐसे स्पर्श करिए। करीब दो ढाई मिनट तीन मिनट तक ऐसे छुए रखिए आप। आंसू निकल आए, शुभ संकेत। आप अचानक से एक बहुत बड़ा सा बोझा उतरा सा लगे, महाशुभ संकेत। आपके लिए ये प्रायश्चित की एक पहली सीढ़ी है। इस तरह से आप 4-5 दिन लगातार 7 दिन करते हैं तो आपके लिए बेहद शुभ रहेगा। बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे इस कार्यक्रम से जुड़ने के लिए, हमारे कार्यक्रम को प्यार देने के लिए। इसको जितना हो सके आप शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करवाइएगा वीडियो। क्षमा करना भी सीखिएगा। अगर आपके साथ किसी ने ऐसा किया है तो बददुआ ना दीजिएगा, माफ़ करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
आचार्य संतोषी जी के आगामी कार्यक्रम इस प्रकार है। एक और दो अक्टूबर चंडीगढ़, तीन अक्टूबर लुधियाना, चार और पाँच अक्टूबर अमृतसर, दस और ग्यारह अक्टूबर अहमदाबाद, सत्ताईस और अट्ठाईस अक्टूबर पटना, उनतीस और तीस अक्टूबर लखनऊ, इकतीस अक्टूबर इलाहाबाद, ग्यारह और बारह और तेरह नवंबर बेंगलुरु, पच्चीस और छब्बीस और सत्ताईस नवंबर नागपुर, एक और दो दिसंबर पुणे, तीन और चार और पाँच दिसंबर मुंबई, पंद्रह और सोलह और सत्रह दिसंबर कोलकाता।
अधिक जानकारी व अपॉइंटमेंट के लिए संपर्क करें double nine one zero two nine one eight five zero और double nine double nine zero two four zero double nine.
आचार्य संतोषी जी के आगामी कार्यक्रम इस प्रकार है। और एक और दो अक्टूबर चंडीगढ़, तीन अक्टूबर लुधियाना, चार और पाँच अक्टूबर अमृतसर, दस और ग्यारह अक्टूबर अहमदाबाद, सत्ताईस और अट्ठाईस अक्टूबर पटना, उनतीस और तीस अक्टूबर लखनऊ, इकतीस अक्टूबर इलाहाबाद, ग्यारह और बारह और तेरह नवंबर बेंगलुरु, पच्चीस और छब्बीस और सत्ताईस नवंबर नागपुर, एक और 2 दिसंबर पुणे, तीन और चार और पाँच दिसंबर मुंबई, पंद्रह और सोलह और सत्रह दिसंबर कोलकाता।
अधिक जानकारी व अपॉइंटमेंट के लिए संपर्क करें double nine one zero two nine one eight five zero और double nine double nine zero two four zero double nine.